हेलो गाइस, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। और मैं मधुलिका आप सबका स्वागत करती हूं अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है madhulika up blogger। तो गाइस यहाँ पे मैं लगा रही हूँ पोछा और आज से पितर पक्ष चालू हो गए हैं, तो घर की वही सफाई मतलब करनी थी क्योंकि पितर पक्ष में आज से मानना शुरू हो गया। तो जैसे नवरात्र में अच्छे से साफ़ सुथरा रखते हैं वैसे पितर पक्ष में भी साफ़ सफाई सब करनी पड़ती। तो ये सुबह का ही वीडियो है और इस टाइम पे बज रहे हैं सुबह के सात। बेटा मेरा स्कूल चला गया, उसके बाद का यह वीडियो है। मैंने उसको नाश्ता बना के दे दिया, लंच बना के दे दिया और उसको मतलब रेडी करके स्कूल भेज दिए। उसके बाद का यह वीडियो है। और फिर उसके बाद मैंने झाड़ू मार ली थी, तो झाड़ू मारने के बाद फिर पोछा मार रहे हैं। और आज है शनिवार, आज की डेट है 10 सितंबर 2022। और फिर उसके बाद मतलब ये सब करने के बाद फिर मैं नहाऊंगी और नहाने के पहले ये सारे काम कर लो तो ज़्यादा अच्छे रहते हैं, क्योंकि ऐसे अब ऐसे ड्रेस पहन लो नहाने के बाद तो फिर ड्रेस में झाड़ू पोछा ये सब नहीं बनता ना करते हुए, इसीलिए मैं नहाने के पहले ये सब फिनिश कर रही हूँ, यानी कि झाड़ू पोछा सब। और गाइस प्लीज़ अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel, बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें, जैसे मैं कोई नया वीडियो डालूँ उसका लिंक आप तक ज़रूर पहुँचे। और प्लीज़ प्लीज़ गाइस आप लोग सपोर्ट कीजिए और सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इस समय बज रहे हैं रात के दस, सवा दस हो रहे हैं, तो आ, मैं वीडियो को एडिट कर रही हूँ और पूरा ऐसे करके मैंने पूरे कमरे में अच्छे से मार लिया। अच्छा जो यहाँ पे पावदान थे उसको भी मैंने पोछे से ही मार लेती हूँ, जैसे कभी कदार होते बाल वगैरह, क्योंकि बारिश के समय में बाल वगैरह झड़ते हैं, जब बाल झड़ने लगते हैं तो उसमें फंस जाते हैं, तो उनको पोछे से मार के निकाल लेती हूँ और बाहर कर देती हूँ। अच्छा आगे वाले कमरे में ये और वॉलपेपर यानी हॉल में मैंने वॉलपेपर लगवाए हैं और उसके बाद यहाँ पे मैंने मार दिए हैं पोछे। और मेरे हस्बैंड अभी मतलब गए हैं नदी यानी संगम नहाने गए हैं, क्योंकि आज पितर हैं तो संगम से ही मान के आएंगे। और फिर उसके बाद बाकी जो घर में जो मतलब पूजा पाठ जो किया जाता है वो घर में, क्योंकि बहुओं में मैं सबसे छोटी हूँ, यानी मेरे हस्बैंड जो हैं तीन भाई, तो तीन भाइयों में सबसे छोटे मैं ही हूँ। तो हमें और कहते हैं बड़े को या छोटे को करना चाहिए, तो मेरे बड़े वाले जेठ जी नहीं हैं तो वो छोटे हैं तो वो करते हैं और उनके साथ में मुझे भी करना होता। अच्छा जैसे कि आपने देखा मैंने आगे वाले कमरे में पोछे को लगा ली हूँ। उसके बाद ये मैं पीछे वाले कमरे में आई हूँ जहाँ पे मैं बेड वगैरह डाल के रखी हूँ। अच्छा, इसमें बेड भी है और कुछ सामान भी है, वो भी डाल के रखी हूँ। तो तो गाइज़ वो भी डाल के रखी, मतलब कुछ सामान भी इसमें रखी हूँ। अब क्या करें, मेरे पास दो ही कमरे हैं जैसे कि मैंने आपको बताया है। अगर आप मेरी लाइफ में रहे होंगे या या फिर आप मेरे आ, मेरी वीडियो अगर ब्लॉगिंग देखे होंगे तो आपको मैं बताई हूँ कि मेरा ये खुद का घर नहीं है, इसीलिए मेरा घर काफ़ी छोटा है। जैसे वीडियो में आते हैं, कमेंट भी आते हैं कि दिया आप का घर ऐसा, तो भाई घर घर होता है, प्लीज़ इस पे कमेंट मत किया करो। मैं आप लोगों को पहले ही क्लियर कर दी हूँ ये बात कि ये घर किसका है किसका नहीं है, तो प्लीज़ ऐसे कमेंट मत किया करो। और फिर ऐसे करके मैंने पूरे घर में लगा लिया है पोछा। और फिर उसके बाद गाइस आ गई हूँ किचन में, क्योंकि खाना बनाने के बाद फिर किचन में आई हूँ। और किचन का है, यानी ये खा नाश्ता बनाने के बाद का है, ये खाना बनाने के समय का नहीं है। और इसके बाद फिर मैं खाना बनाऊंगी तो नाश्ते में वही रोज़ का नाश्ता, क्योंकि मेरे यहाँ दलिया ही बनती जैसे मैंने बताया, और दलिया सही भी रहता। और देखो नीचे यहाँ पे डिब्बे के ऊपर मैंने आटे को पहले ही मार के रख लिया, अगर आपको दिख रहा होगा थाली में। तो ये अभी रोटियाँ वगैरह कुछ नहीं बनी, इसके बाद मैं रोटियाँ वगैरह नहाऊंगी, नहाने के बाद फिर रोटियाँ वगैरह बनाऊंगी। तो ऐसे करके मैंने पूरे किचन को भी साफ़ कर लिया है। और इस साइड भी जैसे मैं पानी वगैरह रखती हूँ बेसिन साइड में, इसको भी मैंने साफ़ कर लिया है गाइस। और फिर उसके बाद गाइस आप लोगों से बस यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग वीडियो को देखिएगा। आजकल मेरी वीडियो में बहुत बेकार रिस्पॉन्स आ रहा। अच्छा, फिर उसके बाद किचन में भी मैंने लगा लिया। फिर ये थोड़ी सी गैलरी थी, यहाँ भी मुझे लगाना था, उसके बाद मैं नहाऊंगी तो गैलरी में लगाना और मतलब जैसे साफ़ सफाई सब करनी रहती उसी हिसाब से, क्योंकि घर को साफ़ सुथरा करने के बाद ही मतलब खाना जैसे मैं बनाती हूँ। तो अभी वही सवा सात यानी सुबह के हुए हैं और इसमें रखते हैं हम लोग स्लीपर रखते हैं। तो मैं, मेरे हस्बैंड, मेरे बच्चे, तो इसमें बाथरूम स्लीपर रखे जाते हैं, तो बस वहीं तक सीमित रहते। तो इसको भी मैं अच्छे से साफ़ कर रही थी, क्योंकि जैसे मैं रोज़ रोज़ साफ़ करती हूँ, क्योंकि मेरी आदत है साफ़ सुथरे में ही रखने की। ऐसे रखने में गंदा तो अच्छा ही नहीं लगता, तो मैं साफ़ करके, चारों तरफ़ साफ़ करके रख रही हूँ। तो गाइस अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel, बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दे, जैसे मैं कोई नया वीडियो डालूँ उसका लिंक आप तक ज़रूर पहुँचे। और प्लीज़ गाइस आप लोग सपोर्ट कीजिए, सपोर्ट की बहुत ज़्यादा मुझे ज़रूरत है, आप लोगों के सपोर्ट से ही मैं कुछ कर सकती हूँ। और कल के वीडियो में तो बहुत बेकार रिस्पॉन्स आया, मतलब व्यू तो आए ही नहीं। कल की वीडियो बहुत ही बेकार गई, टेन पे टेन जा रही। बल्कि मेरे इस चैनल में ऐसा नहीं होता, जब भी मैं वीडियो डालती हूँ तो अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है, मगर कल वाले वीडियो में बहुत बेकार रिस्पॉन्स मिला, ताकि मतलब वैसे व्यू देख के मन थोड़ा सा दुखी हो गया। और आप लोग सपोर्ट नहीं करें, ऐसे में कोई भी वीडियो डालती थी वीडियो ठीक ठाक चली जाती थी, मगर इस समय तो पता नहीं क्या हो गया कि मेरी वीडियो सही से जाती नहीं। अच्छा फिर उसके बाद ये बाल्टी थी, तो मतलब ये डस्टबिन था, सॉरी बाल्टी नहीं डस्टबिन है, तो इसको डस्टबिन को भी मैंने साफ़ करके, क्योंकि मैं सुबह पहले कूड़ा जब फेंकने जाती हूँ यानी बाहर जब कूड़ा डालती हूँ तो उसी समय इसको अच्छे से साफ़ करके रख देती हूँ। और देखो बाल्टी भी यानी डस्टबिन भी चमक रही है और साथ में स्टैंड भी जो स्लीपर रखने वाला है वो भी चमक रहा। और मैंने ऐसे करके पूरे घर को मैंने साफ़ कर लिया और पूरा घर मेरा साफ़ हो गया है। और फिर उसके बाद गाइस अब मैं नहाऊंगी। अच्छा जहाँ पे मेरे यहाँ पीतल में जहाँ पानी डाले जाते हैं वहाँ भी मुझे मतलब धुलाई वगैरह सब करना होता, तो वो सारा सब मैंने कर लिया है। और फिर इस साइड ये बचा हुआ था किचन के साइड थोड़ा सा करने के लिए, तो किचन के साइड भी मैं वापस किचन में आई थी, क्योंकि जब किचन में कुछ था यहाँ पे दलिया शायद ना गई, कोई चीज़ था, दूध शायद फैल गया था, मुझे याद नहीं आ रहा, उसी को फिर मैं वापस साफ़ करने आई हूँ, क्योंकि फैला फैला रहता तो फिर अच्छा ही नहीं लगता है, इसके लिए वापस भी मैं यहाँ पे साफ़ करने आई हूँ। और ऐसे मैं करती हूँ सारा घर का काम मैं खुद ही करती हूँ। अच्छा आज के कमेंट में था कि आपके आ, आज की लाइफ में था आपके कितने बच्चे हैं कैसे, तो मैंने बताया मेरे दो बच्चे हैं, मैंने दोनों बच्चों को अपने दिखाया भी है। और प्लस कुछ लोग कह रहे थे कि आप आपको लगता नहीं दो बच्चे हैं आप मेंटेन, ऐसा कुछ नहीं, मैं काम वगैरह करती हूँ ना तो काम वगैरह करने से एक्सरसाइज ऐसे भी हो जाता है, तो वही बस मेरे मुझसे भी मतलब एक्सरसाइज साइज टाइप का हो जाता। तो फिर उसके बाद ये बिट्टू के थोड़े खिलौने थे, मेरी बिटिया रोज़ खिलौने ऐसे फैलाती है और इन खिलौनों को मैं उठा के रख रही हूँ।
और ऐसे मैंने किए हैं सारे काम। तो गाइज़ आज का ब्लॉग यहीं करते हैं बंद और कल मिलते हैं एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। अच्छा ये खिलौने इसमें भर के रख देंगे। इसमें सारे खिलौने बिट्टू के हैं, सारे टॉयस वगैरह हैं, सब इसी में भर के रख देती हूँ। क्या करूँ, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा परेशान करने लगती है। तो फैलाती रहती है, छोटे बच्चे हैं तो घर में मतलब फैलाव टाइप का हो ही जाता है, जैसे खिलौने वगैरह, और ज़्यादा कुछ नहीं फैलाती, खिलौने वगैरह फैला देती है। और फिर इसके बाद मैंने इसको भी अच्छे से साफ़ कर लिया है। और गाइस इस ब्लॉग को यहीं करते हैं बंद और कल मिलते हैं एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। I hope आज का ब्लॉग आप लोगों को पसंद आएगा। अच्छा इस जगह पे मैंने नहा लिया, पूजा पाठ सब हो गए, कुछ कपड़े थे तो कपड़े को यहाँ बाहर में फैला रही थी, पसार रही थी। कहीं कहीं पसारना बोलते, बल्कि हम लोग तो फैलाना ही बोलते हैं। तो बाहर में धूप में डाल रही थी सूखने के लिए, तो मैं यहाँ पे ऐसे कपड़े फैलाती हूँ। तो गाइस आज का ब्लॉग यहीं करते हैं एंड, और कल मिलते हैं एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए अपनों का, और प्लीज़ गाइस वीडियो को मेरी ज़्यादा से ज़्यादा देखिएगा। और चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन उसे भी प्रेस कर दे। तो कल मैं मिलती हूँ अपने किसी।